Rajasthan की जनता ने मन बना करके कांग्रेस की नीतियां, कांग्रेस की जो योजनाएं और कांग्रेस की जो गुड गवर्नेंस और जो संगठन की मेहनत, राहुल गांधी जी की जो भारत जोड़ो यात्रा जिस उद्देश्य को लेके के की गई थी और खड़गे साहब का नेतृत्व, इन सबको मिला करके Rajasthan में भारी बहुमत के साथ में कांग्रेस के पक्ष में मतदान हुआ है। और रिजल्ट जो आएंगे वो, अ, एक तरीके से चौंकाने वाले होंगे कि हम जो उम्मीद कर रहे हैं उनसे भी कहीं अधिक कांग्रेस के पक्ष में जाने वाले हैं।
जीत की गणित कैसे रही और सीएम कौन बनेगा?
ऐसा है, देखो, जीत की गणित तो जनता तय करती है, तो जनता माई बाप होती है और जनता ने समर्थन दिया है और हमारी सरकार ने जो अच्छे काम किए थे और कार्यकर्ताओं ने जो मेहनत की है, दिन रात खून पसीना एक किया है और हमारे नेतृत्व ने, खड़गे साहब ने, राहुल गांधी जी ने, प्रियंका गांधी जी ने जो कंपेनिंग यहां पर की है और मुकुल वासनिक जी और, अ, रंधावा साहब और जो, अ, डटे रहे और सबने सबके साथ में संवाद कायम करके और लोगों को मोटिवेट किया, तो मैं समझता हूं कि इन सब के कारण से हम लोग, अ, आज सत्ता में दोबारा आ रहे हैं।
भाजपा के पीछे रहने का क्या कारण रहा और कई सर्वे में भाजपा आगे है?
भाजपा तो भाजपा तो पहले दिन से आपस में झगड़ रही थी, भाजपा की कोई नीति नहीं थी, उसके पास कोई एजेंडा नहीं था, पांच साल में उसने कोई ऐसा विपक्ष की भूमिका में कुछ किया नहीं। वो तो मुंगेरी लाल के हसीन सपने देख रहे थे, आठ दस एक मुख्यमंत्री बने बैठे थे। यहां पर आप देखिए कि सीपी जोशी जी तो खुद चुनाव नहीं लड़ रहे हैं और एक सीट जिताने की क्षमता नहीं रखते हैं। राजेंद्र जी राठौड़ साहब हैं, वो खुद चुनाव हार रहे हैं और यहां वसुंधरा राजे जी के साथ में जिस प्रकार से पांच साल इन्होंने किया, तो मैं समझता हूं कि उनके नेतृत्व को आला कमान ही नहीं माना तो जनता कैसे मानती। तो ये सारी चीजें मिला करके और जो कोरोना काल में मिसमैनेजमेंट देश के प्रधानमंत्री से हुआ, जो उन्होंने किसानों के लिए तीन काले कानून लाए, जो महंगाई कम नहीं कर पाए, किसान की आमदनी दुगुनी करने की तो बात छोड़िए, किसान के साथ में जो दुर्व्यवहार हुआ, वो सब मुद्दे भी लोगों के सामने थे कि भाई दस साल दे दिया इस मोदी जी को, मोदी जी ने किया क्या? एक दिन मीडिया में आके नहीं बताया कि हमारा ये विजन है, हम ये करेंगे, वो ये करेंगे। केवल कांग्रेस को गोली देना, गाली देना, कांग्रेस के नेतृत्व के ऊपर बार-बार, अ, प्रश्नवाचक चिन्ह उठाना, ये देश के प्रधानमंत्री के लिए शोभा नहीं देता। देश के प्रधानमंत्री को ये बताना चाहिए कि हमने देश के लोगों के लिए ये किया और आगे आने वाले समय में हम ये विजन रखते हैं कि ये इस देश में करने वाले हैं लोगों के लिए।